नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका terrace and gardening YouTube channel में। आज हम बात करने वाले हैं टमाटर में लगने वाले एक रोग की। जैसा कि आप ये सामने देख रहे हैं, इसकी पत्तियों में ये धारीदार सफ़ेद सफ़ेद पपड़ी जैसी लाइनें बन गई हैं। आज हम इसी के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि ये क्यों होता है, इसे कैसे कंट्रोल करना है, ऑर्गेनिकली तरीके से हम इसे कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, कौन सा ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड इसमें हमें इस्तेमाल करना है। ऐसी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आज हम इस वीडियो में जानेंगे, तो इस वीडियो को पूरा आखिर तक देखें। साथ में यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो जो आप ये सामने देख रहे हैं, ये एक तरह का लीफ माइनर डिसीज़ कहलाती है, जो कि मेनली जो है येलो फ्लाई और ब्लैक फ्लाई जो होती हैं उनके जो है एग से होती है। जब ये मक्खियाँ अपने जो अंडे हैं इस लीफ के ऊपरी सरफेस पर छोड़ देती हैं, तो जब ये अंडे हैचिंग के द्वारा ग्रोथ करती हैं तो जब ये लार्वा में कन्वर्ट हो जाते हैं और फिर ये लार्वा जो प्लांट की लीफ होती हैं इनका जो क्लोरोफिल सेल है उन्हें खाने लगता है और अपना जो है डेवलपमेंट करता है। इस तरीके से जब वो क्लोरोफिल को खाकर जो बेस्ट पार्ट होता है उसे निकालता है, तो इस तरह से देखिए जो वाइट लाइन है वो आने लगती हैं। और ये जब लार्वा एक दूसरे से लाइनें मिल जाती हैं और दो तीन लाइनें एक साथ आती हैं, तो इस तरह से धब्बे भी आपको बड़े-बड़े दिखेंगे। आप क्लियरली देख सकते हैं कि ये जो है लीफ के अंदर सामने की तरफ और बाहर की तरफ होता है। अगर आप ध्यान देंगे तो आपको यहाँ पे ये जो है, यहाँ पे इसका जो है लार्वा देखने को मिल भी जाएगा। तो इजीली आप इसको देखिए, जैसे ये जो है, आ, ये जो आप देख रहे हैं ये इसका अब लार्वा है जो कि लगभग मैच्योर स्टेट स्टेज पर पहुंचने वाला है, मतलब कि ये अब फ्लाई में कन्वर्ट होने वाला है। तो अब ये जो है इसकी पहचान कैसी होती है? पहचान बड़ी ही आसान है कि आप इसे जब भी आपका, जैसे ये देखिए हमारा tomato plant है और ये tomato plant में जैसे ही हम देखते हैं कि हमारे tomato plant में कहीं-कहीं जो है पत्तियों में इस तरीके से जो है निशान आने लगते हैं। जब इस तरह से निशान आने लगें तो आप समझ जाएं कि हमारे जो है लीफ में लीफ माइनर का अटैक हुआ है। और फिर आपको क्या करना है, आपको इस तरीके से जो है पत्ते को तोड़ना है। अगर आपके एक दो पत्ते इन्फेक्टेड हुए हैं तो पहले इस तरीके से तोड़िए और इसे कहीं ले जाके डिकम्पोज कर दीजिए या फिर मिट्टी में इसको आ, मिट्टी में गड़ा दीजिए, ताकि ये जो है लार्वा आगे ना बढ़े और इसकी साइकिल वहीं पे ख़त्म हो जाए। लेकिन जब ये ज़्यादा क्वांटिटी में फैल जाए, जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे टमाटो में काफ़ी जगह हमें इस तरह से जो है लीफ माइनर का अटैक हमें दिख रहा है। देखिए यहाँ भी दिख रहा है, यहाँ भी दिख रहा है और भी काफ़ी जगह है। तो इसे हम कैसे ऑर्गेनिक स्प्रे से कंट्रोल करेंगे, हम उसके बारे में बात कर लेते हैं। आज हम जिस ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड का इस्तेमाल करने वाले हैं उसमें मुख्य रूप से जो तत्व होता है वह है लौंग का तेल। लौंग के तेल में यूजेनॉल होता है जो लार्वा को आगे डेवलप करने से रोकता है। तो हम जो है लौंग के तेल की लगभग पाँच से आठ एम एल मात्रा लेकर एक लीटर पानी में इसको डिजोल्व कर लेंगे, अच्छे से घोल लेंगे और फिर इसका जो है स्प्रे हमारे पौधे की पत्तियों के दोनों तरफ अच्छे से करेंगे। स्प्रे करते समय ध्यान रखना है आपको कि पत्तियों के दोनों तरफ पूरे पौधे पर ढेर सारा आप स्प्रे करिए और पूरा पौधा आपका इस जो है आपके स्प्रेयर बॉटल से जिसकी भी मदद से आप स्प्रे कर रहे हैं पूरा गीला हो जाना चाहिए। स्प्रे करने का मेन मकसद हमारा ये होता है कि यह एक प्रिवेंटिंग मेथड है, मतलब कि आगे चलकर अगर आगे दूसरी पत्तियों पर जो है अगर फ्लाई ने लार्वा अंडे दिए होंगे और वह अगर लार्वा में कन्वर्ट होंगे तो लीफ माइनर की जो डिसीज़ है वो आगे बढ़ती जाएगी और धीरे-धीरे हमारा पूरा पौधा जो है उसका उसमें डैमेज हो जाएगा। इसलिए हम क्या करते हैं कि लौंग के तेल का इस्तेमाल स्प्रे के रूप में करते हैं, जिससे जो नई पत्तियां होती हैं उनमें अगर कोई एग है तो वह वहाँ पे लार्वा में कन्वर्ट नहीं होगा, उसकी हैचिंग नहीं होगी, जिससे हमारी जो है लीफ वो है ख़राब नहीं होगी और इससे हमारा जो प्लांट है वो इन फ्यूचर अच्छा हेल्दी बना रहेगा और उसमें लीफ माइनर का अटैक नहीं होगा। तो एक तरह से यह एक प्रिवेंटिंग मेथड है, क्योंकि लीफ माइनर को कंट्रोल करना ऑर्गेनिकली तरीके से बहुत ही टफ होता है। इसका सबसे अच्छा तरीका तो यही है कि आप जो है उस पत्ती को ही अलग कर दें जिसमें लीफ माइनर का अटैक हुआ है, और जैसे ही आपको दिखे कि एक दो पत्तियों में हमें वाइट लाइन दिख रही है तो आप इस तरह से लौंग के तेल का इस्तेमाल अपने पौधे पर स्प्रे के रूप में करें। अगर आप चाहें तो इसे कहीं से भी ऑनलाइन या ऑफलाइन आपको इजीली मिल जाएगा। बस आप देख लीजिए कि आपके जो लौंग का तेल आप ले रहे हैं उसमें कितने परसेंट लौंग का तेल है। लगभग ये पॉइंट फाइव से वन परसेंट के आसपास आपको मिलेगा। तो आप इसका आपने एक लीटर पानी में घोल बना लीजिए पाँच से आठ एम एल का और पूरे पौधे पर स्प्रे कर दीजिए। और आप हफ्ते में एक बार ऐसा करिए या दो तीन दिन छोड़ के, अगर ज़्यादा डैमेज हो रहे हैं तो दो तीन दिन छोड़ के स्प्रे कर दीजिए। हफ्ते में दो बार कर देंगे तो उसके बाद जो आपकी नई लीफ बनेगी पौधे में उसमें जो है लीफ माइनर का अटैक नहीं होगा और वह हेल्दी होंगी। तो यही इसके दो ऑर्गेनिकली तरीके से जो है इसे कंट्रोल करने के तरीके होते हैं। तो इसे ज़रूर इस्तेमाल करें। अगर आप अपने गार्डन के पौधों में देखते हैं कि लीफ माइनर का अटैक है तो आप लौंग के तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में भी इसकी लिंक दे दूंगा जिस तेल को मैं इस्तेमाल कर रहा हूं, तो आप वहां पे जाकर भी इसे चाहें तो देख सकते हैं। और अगर आपको लग रहा है तो आप इसका इस्तेमाल करके भी अपने पौधों में देख सकते हैं। पहले इस्तेमाल करके देखिए, अगर ये काम करता है तो अच्छी बात है। मैंने इस्तेमाल किया है तो मुझे तो रिज़ल्ट अच्छा मिला है। मेरे जो नई लीफ जो आई हैं हमारे प्लांट में तो उनमें लीफ माइनर का अटैक नहीं हुआ है, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ। तो आप ये जैसे नीचे देख रहे हैं तो ये जो है, इसमें देखिए लीफ माइनर का पूरा हमारे पौधों में लीफ माइनर का आपको अटैक दिख रहा होगा। और इसी में आप जैसे देखेंगे तो देखिए ये नीचे से एक ब्रांच आई है जिसमें से लीफ माइनर का अटैक है। और यहीं मैं आपको ऊपर दिखाऊं तो देखिए अभी इसमें हमें इतना ज़्यादा अटैक नहीं दिख रहा है। और अगर इसके ऊपर चलें तो देखिए यहाँ पे जैसे ये लीफ माइनर का अटैक है, लेकिन जब आप ऊपर देखेंगे यहाँ तो यहाँ पे आपको लीफ माइनर का जो है अटैक नहीं दिख रहा है। देखिए हमारे जो है टमाटर के प्लांट में फ्लावरिंग भी हो रही है और आप देख सकते हैं कि इसकी पत्तियां पूरी हेल्दी हैं, इसमें कहीं पर भी हमें लीफ माइनर का अटैक नहीं दिख रहा है और काफ़ी हमारा हेल्दी प्लांट अभी हो गया है। तो आप इस तरह से स्प्रे करें लौंग के तेल का और इससे काफ़ी अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। साथ में यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको इस तरह से जो है इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिलते रहें। और साथ में इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।